हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं equipments and tablet tooling, right. So जब भी हम tablet बनाने की बात करते हैं तो टैबलेट्स को बनाने के लिए हमें बहुत सारे टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, मशीनों की आवश्यकता होती है, जिसमें हम tablet को उसके जो भी आ, मतलब पार्टिकल्स हैं और ग्रेन्यूल्स हैं उनको डाल के अच्छी तरह से मिला के उसको अच्छी तरीके से कोटिंग करके पंच करते हैं। तो ये सब प्रोसेस के दौरान हमें अलग-अलग तरीके के मशीनरीज़ की ज़रूरत पड़ती है, टूल्स। तो उन सब चीज़ों को हम जानने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि क्या-क्या मशीन हो सकते हैं, राइट। सो आज का जो टॉपिक है इक्विपमेंट्स एंड tablet tooling, ठीक है। Machinery and tools used in the production and shaping of tablets, including compression machines, granulators, coaters and uh, punches and die, ठीक है। तो जो भी प्रोडक्शन में, जो भी tablet के प्रोडक्शन में उसको शेप करने के लिए, उसको प्रॉपर वेट देने के लिए जो हम मशीन या टूल का इस्तेमाल करते हैं, एक्सेसरीज़ का इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं को बोलते हैं tablet and equipments and tablet tooling, ठीक है। ये tablet compression machine हो सकता है, ये Granulators हो सकते हैं, coaters हो सकते हैं, या फिर पंच और डाई जो compression machine में यूज़ होता है, राइट। तो आइए एक एक करके समझते हैं। तो फर्स्ट है tablet compression machine, ठीक है। तो a device that compress powder into tablets using a set of punches and dies, ठीक है। तो इसी का मत, मतलब ये है कि एक ऐसा मशीन या डिवाइस जो कि पाउडर को कंप्रेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है by the help of different punches and different dies, तो उसी को हम tablet compression machine कहते हैं। यह दो तरीके का हो सकता है, single punch press and rotatory punch press. तो सिंगल पंच में आ, क्या होता है, it is used for small batch production. छोटे तादाद में जब tablet बनाया जाता है तब इसमें ये इस्तेमाल होता है, या फिर आर एन डी में ये रहता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में, है ना। It involves a single set of punch and die, एक सिंगल सेट ऑफ पंच और एक डाई रहेगा, उसी में ही वो बार बार पंचिंग होते रहेगा। The powder is feed into die, जो नीचे का जो गड्ढा होता है ये वाला आप हम देख सकते हैं यहाँ पे, and compressed and then ejected as a tablet. तो यहाँ पे हमने देखा है tablet पंचिंग machine में कैसा होता है, एक ऊपर में होता है टॉप पंच बोलते हैं, ये नीचे आके इसमें है ना, और ये जो डाई होता है जिसमें एक होल रहेगा यहाँ पे, तो इसी में हम पाउडर को डालते हैं और नीचे वाले जो पंचिंग जो रहता है उसको बॉटम पंच बोलते हैं या लोअर पंच बोलते हैं, ठीक है। टॉप पंच, बॉटम पंच और बीच का जो रहता है उसको डाई बोलते हैं और इसी डाई में पाउडर लगाते हैं तो ये पंच होता है, फिर यहाँ से Tablet बाहर आता है। तो यह है ना। इसी तरह से इसका दूसरा प्रकार है रोटेटरी Tablet प्रेस। तो इसमें क्या होता है, it is used for large scale production, right. इसमें जब कंटिन्यूअस बैच प्रोडक्शन होता है उसमें इस पर्टिकुलर मशीन का इस्तेमाल किया जाता है। It has multiple set of punches and dies, right. एक ही नहीं रहेगा, बहुत सारे रहेंगे, ऐसी बहुत सारे उसमें लगे रहेंगे, मतलब पाउडर होपर से आते रहेगा और वो पंच करते रहेगा। Which rotate on turret, right. ये एक तरह का बे, बेल्ट रहता है, है ना, उसमें टर, टरेट में वो रोटेट होते रहेगा और बार बार पंचिंग होते रहेगा <coughs> अलग अलग तरीके से। Compressing the powder into tablets continuously, ठीक है। तो ये जो टरेट है वो घूमते रहता है, रोटेट होने लगेगा और वह मतलब कई पंच और डाई जो बार बार पाउडर आते जाएगा तो आ, मतलब एक राउंड में जो यहाँ पे क्या होता है, स्मॉल बैच प्रोडक्शन जो सिंगल पंच है उसमें एक ही बार पंच होके वो चले जाता है। इसमें बार बार पंच ऊपर से आते रहेंगे, कई पंचेस रहेंगे, कई डाइस रहेंगे, है ना। तो ये लार्ज स्केल प्रोडक्शन में आपने आईपीसी वगैरह में देखा होगा, है ना। तो ये ज़्यादातर इंडस्ट्रीज़ में रहते हैं और single press single punch press ज़्यादातर इंस्टीट्यूशनल लेवल में रहते हैं, जहाँ पे सिर्फ प्रैक्टिकल पर्पज़ के लिए रखा जाता है, ठीक है। इसका यूज़ क्या है, कहाँ कहाँ पे इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं, तो आइए उस पर बात करते हैं। तो जब हम यूज़ की बात करते हैं Tablet पंचिंग मशीन का, तो ये फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ होता है for making tablets of medicine, है ना। जो भी टैबलेट टैब मेडिसिन का जो Tablet बनता है, है ना, ड्रग Tablet, पैरासीटामोल, आइबुप्रोफेन वगैरह, तो उसमें ये इस्तेमाल करते हैं। Nutritional supplements and vitamins production, तो जब भी म, आ, मतलब रहता है ना कैल्शियम सप्लीमेंट, मैग्नीशियम और जो भी मल्टीविटामिन Tablet वगैरह होता है, है ना, न्यूट्रालाइट्स वगैरह, उसको बनाने के लिए उसमें भी Tablet ही बनता है, तो उसमें यूज़ करते हैं। Manufacturing of cleaning tablets, right, बहुत सारे Tablet जो क्लीन करने के लिए यूज़ होता है, जैसे कि वॉशिंग मशीन क्लीनिंग या फिर वॉशरूम क्लीनिंग और फिर पाइप वगैरह को क्लीन करने के लिए, तो वो सब पील्स वगैरह भी इसी से बनाया जाता है। दूसरा मशीन यूज़ होता है जो हमारे Tablet के लिए, वह है granulation equipment, ठीक है। तो जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है granulation equipment, it is going to be involve in the granulating, ठीक है। These are machinery that form powder into granules, right. तो ग्रेन्यूल्स ही अल्टीमेटली हमको चाहिए होता है Tablet पंचिंग के लिए, है ना। तो जो नॉर्मल पाउडर्स रहते हैं एक्सीपिएंट के या ड्रग के, उनको यह ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट करता है to improve the flow and ensure uniformity of tablet production. उसके जो फ्लो है, उसकी जो प्रवाह है जो होता है, फ्लो प्रॉपर्टी होता है, उसको अच्छा से इन्हेंस करता है, उसकी यूनिफॉर्मिटी को इंश्योर करता है जब हम ग्रेनुलेटिंग में उसको, ग्रेनुलेटिंग के लिए उसको डालते हैं granulation equipment में। तो यहाँ पे भी ये दो तरह का होता है, wet granulation equipment and dry granulation equipment, ठीक है। तो ड्राई granulation equipment में क्या है, in roller compaction powder is compacted into dense mass and then milled into granules, ठीक है। तो उसमें जो रोलर कंपैक्शन रहता है उसमें पाउडर को कंपैक्ट किया जाता है डेंस मास में और उसके बाद उसको मिल कर दिया जाता है ताकि वो ग्रेन्यूल में कन्वर्ट हो जाए। वेट granulation जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, यहाँ पे मॉइस्चर रहेगा, गीला रहेगा, है ना। अब बाइंडर सॉल्यूशन देख लीजिए, यहाँ पे लिक्विड यूज़ कर रहे हैं हम लोग। अब binder solution is added to the powder mixed to form a wet mass, मतलब एक जो, मतलब जो यहाँ पे ड्राई डेंस मास बना था ना, तो यहाँ पे वेट मास बनेगा and then dried and milled into granules. तो दोनों ही केस में आ, वही काम हो रहा है कि उनको अच्छे से ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, वेट मास से यहाँ पे डेंस मास से। तो यह एक फॉर्मल डायग्राम हम granulation equipment का देख सकते हैं। यहाँ पे एक होपर रहता है जिसमें रॉ मटेरियल्स हम डालते हैं, उसके बाद यहाँ से बाइंडर भी ऐड कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे हाइड्रोलिक यूनिट होता है जो रोलर को आ, मतलब मूवमेंट देता है, और यहाँ से यह फिर क्रशर में जाके Granulators में कन्वर्ट, मतलब ग्रेन्यूल बन के यहाँ से प्रोडक्ट बाहर आता है, राइट। तो ये ईजीएस्ट वे ऑफ डायग्राम है granulation equipment का, तो you can try it and you can draw it. Uses, अब यहाँ पर granulation equipment का यूज़ कहाँ पे होता है, ऑब्वियसली इन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में होगा, for preparing granules for tablet compression, है ना, क्योंकि ग्रेन्यूल बनाने के बाद ही हम tablet कंप्रेशन को जा सकते हैं। तो definitely improving the flow properties definition में ही हम देख चुके हैं, and flow properties of powder and enhancing the uniformity. जब granulation कर लेते हैं हम तो उसकी यूनिफॉर्मिटी और उसकी फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी हो जाती है, जिससे हमको एक अच्छा tablet प्राप्त होता है, ठीक है। इसके बाद हम जो इक्विपमेंट यूज़ करते हैं जनरली इन जनरल, वो है coating machine. बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल कोटिंग का ज़माना चल रहा है, है ना। तो coating machine में हम यहाँ पे देख सकते हैं कि there are certain tablets which need to be coated, right. तो ये a device that applies a protective or functional coating to tablets by spraying a coating solution on to tablets, ठीक है। तो उसके ऊपर में एक लेयर, जो एक आवरण हम बनाने वाले हैं tablet के ऊपर में, चाहे वो शुगर का हो सकता है, फिल्म का हो सकता है, या फिर किसी, अ, कलर का भी हो सकता है, है ना। तो ये प्रोटेक्टिव, राइट, अब प्रोटेक्टिव एंड फंक्शनल उसका भी रोल भी रहेगा, ठीक है, रोल भी हो सकता है और हो सकता है वह tablet को प्रोटेक्ट करने के लिए भी हो। तो उसमें स्प्रे करते हैं coating सॉल्यूशन का और एक, अ, लेयर बन जाता है उसमें, जो कि tablet की, अ, प्रॉपर्टी को इन्हेंस करती है। तो यहाँ पे, अ, pan coaters and fluid bed coaters, दो तरह के coaters होते हैं। पैन coaters की जब हम बात करते हैं तो these are traditional coating in that tablets are rotated in a pan while, यहाँ पे आप देख सकते हैं tablets are rotated in a pan while the coating solution is spread on to them. उसका छिड़काव हम क-, coating सॉल्यूशन जो हम बनाए रहेंगे, चाहे वो शुगर का हो या कलर का हो या फिर किसी, अ, और अदर चीज़ का हो, है ना, उसको स्प्रे कर देंगे tablet में तो वो एक कोटिंग उसमें बन जाएगा, वो को एक आवरण बन जाएगा, है ना। फ्लूइड बेड कोटर दूसरा है fluid bed coater, coating in a fluidized state, tablets are suspended in an air stream while the coating solution is sprayed onto them, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए बोला है फ्लूइड, फ्लूइड बेड, राइट। तो जो, अ, जो tablet है हम, है ना, उसको मतलब फ्लूइडाइज्ड स्टेट में कोटिंग होता है। यहाँ पे tablet को हम, अ, क्या करेंगे, एयर स्ट्रीम में सस्पेंड करेंगे और उसके बाद उसमें coating सॉल्यूशन का छिड़काव करेंगे। तो ये फ्लूइडाइज्ड बेड में ये किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे इसमें, अ, एयर को इसमें इनलेट किया जाता है, इनलेट दी एयर सप्लाई, है ना। यहाँ पे टैबलेट्स लोग रहेंगे, ये पैन है बड़ा सा, ये घूमते रहता है, tablet बेड्स रहता है ना, और जो भी इसमें एयर, अ, जो एक्सेस एयर है वो यहाँ से एग्जॉस्ट हो जाएगा। तो इस कंडीशन में वो बढ़िया से कोटिंग हो जाता है, है ना। इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे है, protective coating to tablets, masking the taste, like जो भी आइबुप्रोफेन वगैरह, जो भी क्विनिन टैबलेट्स वगैरह हो गए, उनको टेस्ट को उनके मतलब मास्क करने के लिए, उसको, अ, मतलब दबाने के लिए ऊपर से एक आवरण बना दिया जाता है। Controlled release coating like enteric coating, coating tablet, तो इस जिसका रिलीज़ हमको इंटेस्टाइन में चाहिए तो उसमें हम ऐसे कोटिंग करेंगे पॉलीमर्स का, जिससे वह, अ, स्टमक के एसिडिक इन्वायरमेंट में ड्रग को रिलीज होने से बचा सकेगा, है ना। तो इसलिए कोटिंग बहुत ज़रूरी होता है हमारे लिए। उसके बाद चौथा में हम देख सकते हैं mixing equipments. ऐसा मतलब अब हम आटा से रोटी तो नहीं बना रहे हैं कि हाथ से ही मिक्स कर देंगे या छोटा छोटा मिक्सर जो हम यूज़ करते हैं उससे हो जाएगा, नहीं, it is in large scale और इंडस्ट्रियल पर्पस। तो इसमें बड़े बड़े मिक्सर रहते हैं, जैसे कि, अ, वी ब्लेंडर्स, है ना, फॉर फ्री फ्लोइंग पाउडर, उसको अच्छे से मिक्स कराएँ करना पड़ेगा। उसके बाद दूसरा नंबर में हम देख सकते हैं ribbon blenders for cohesive powders, जो चिपक जाने वाले पाउडर हैं, है ना, उनको हटाने के लिए। और थर्ड नंबर में आप लिख सकते हैं हाई शेयर मिक्सर, इसमें मोर इंसेंटिव मिक्सिंग अगर हमको चाहिए किसी भी इंग्रेडिएंट, ग्रुप ऑफ इंग्रेडिएंट्स को या एक्सिपिएंट्स को, तो हम ये इस्तेमाल कर सकते हैं उसको अच्छी तरीके से मिलाने के लिए। जैसे कि मिक्सर नाम से भी पता चल रहा है हम उसमें मिलाने वाले हैं, ठीक है। तो ये सब तो हो गया नॉर्मल इक्विपमेंट्स की बात। इसके बाद हम इसी में ही हम बात कर सकते हैं Tablet tooling के बारे में, क्योंकि हमारा टॉपिक ही है tablet equipment and tablet tooling. तो टूलिंग मतलब एक्सेसरीज जो होता है, छोटे-छोटे टूल्स रहते हैं, नट बोल्ट वगैरह, है ना, उसको बोलते हैं। It refers to the tools and accessories designed to enhance the functionality, protection and usability of tablet device. तो डिवाइस को सपोर्ट करता है ये टूल। जैसे जैसे हम उसके नट बोल्ट या पंच डाई को हम चेंज करते हैं तो हमें उसके अपने इच्छा अनुसार हम Tablet प्राप्त कर पाएंगे। जैसे कि छोटा रहेगा टू फिफ्टी एम जी का, बड़ा Tablet रहेगा, साइज़ में कितना बड़ा, शेप कैसा होना चाहिए, ये सब हम कंट्रोल कर सकते हैं ये सब टूल से। So there are different types of tooling, right. तो पहला है B type tooling. तो इसमें क्या होता है, often refers to the standard और basic tooling used for general purpose. तो बी टाइप में मतलब बहुत ही सिंपल पर्पस के लिए यूज होता है। उसके बाद दूसरा टाइप आप दे सकते हैं D type tooling. इसमें क्या होता है, मोर स्पेशलाइज्ड और advanced with additional features for specific application. जैसे कि हमको कुछ अलग तरह का अलग तरह का Tablet चाहिए जिसका साइज एक स्पेसिफिक इसका thirty eight point one zero M M रहता है। नीचे मैं समझाऊंगा पिक्चर में, इमेज में। थर्ड टाइप है B B type of tooling, refers to high precision, advanced tooling, high performance task, ठीक है। तो इसमें ट्वेंटी फोर एम एम का अगर हमको Tablet चाहिए तो उसमें हम इस टाइप का टूलिंग का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद है चौथा नंबर में डी B type tooling, जो कि डबल ब्लॉक के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डी बी टॉल, राइट। तो ये आप देख सकते हैं B type, D type, B B type and D B type. तो इसमें आप देख सकते हैं जो डाई का साइज है thirty point one six millimetre, यहाँ पे नाइनटीन, ये जो आ, मतलब जो पंच है वो ऐसा रहेगा, ठीक है। इसमें जो डी का डी टाइप ऑफ टूलिंग में जो डाई का साइज रहेगा वो thirty eight point one zero M M, यहाँ पे ये ट्वेंटी फाइव का पंच रहेगा।
वहाँ पे बी बी में ट्वेंटी फोर एम एम का <coughs> मतलब डाई रहेगा और नाइनटीन का पंच। तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे ये बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया। वैसे ही डी बी में डबल ब्लॉक में thirty point one six M M का जो है डाई रहेगा और ट्वेंटी फाइव का पंच रहेगा। तो कहीं पे पंच, कहीं पे डाई, तो इस हिसाब से जो tooling हम इस्तेमाल कर, तो इसके हिसाब से हमें Tablet जो है मिलने वाला है यहाँ पे, क्योंकि जितना बड़ा होल रहेगा उतना पाउडर ये हम इस पर लोड कर पाएंगे और उतना ही जितना बड़ा पंच रहेगा वो उतना ही वो पंच करके वो ऐसा Tablet हमको मिलेगा। तो ऐसा करने से क्या होता है, तो बेसिकली हम यहाँ पे समझते हैं कि एक टेबल में कि इसमें क्या-क्या इस्तेमाल किया जाता है। तो पहला जो है टाइप, जैसे कि हम अभी देख चुके हैं B type, D type, B B, D B, तो इसमें हम इसको इस तरह से याद रख सकते हैं। पंच लेंथ मिलीमीटर में कितना रहता है, लेंथ मतलब लंबाई, बैरल डायमीटर जो डाई का डायमीटर जो है वो कितना रहेगा, डाई बैरल का सॉरी बैरल का डायमीटर और डाई का डायमीटर दोनों का अलग-अलग रहेगा। हाइट ऑफ the die मतलब उसमें जो गड्ढा है यहाँ पे जो हम देखे हैं उसका के कितना रहेगा, और मैक्सिमम Tablet साइज ये मिलीमीटर में हम कितना प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए बात करते हैं B type, right. B type tooling में thirty three point six zero punch length रहता है, right. So maximum in all the type the punch length is same, you can see here. Barrel diameter nineteen का रहेगा बी टाइप में, वहीं पे twenty metre twenty five point four millimetre रहेगा डी टाइप में, और नाइनटीन मिलीमीटर रहेगा बी बी टाइप में। हमने ऊपर देखा है, यहाँ पे दिख, दिख रहा है बी बी टाइप में नाइनटीन <laughs> और twenty five, twenty five point four रहेगा डी बी टाइप में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं nineteen, twenty five, nineteen, twenty five, nineteen, twenty five, nineteen, twenty five, तो ऐसा याद रख सकते हैं। ये बैरल का डायमीटर है। और डाई का डायमीटर जो है, डाई जो हमने ऊपर देखा है वो डाई का जो डायमीटर है यहाँ पे आप देख सकते हैं बी टाइप में ये thirty point one six M M था, ये थर्टी पॉइंट वन सिक्स है ना, वन सिक्स कर दो इसको, चलो तो है ना। उसके बाद thirty eight point one zero था डी टाइप में, तो डी टाइप में थर्टी एट पॉइंट वन है ना। वही बी बी टाइप में ट्वेंटी फोर था, बी बी टाइप में ट्वेंटी फोर और इसमें थर्टी के आसपास ये अप्रॉक्सीमेटली ऐसा रहता है। हाइट ऑफ the die, जो डाई का जो हाइट है ये वाला, वो ट्वेंटी मतलब बी टाइप में twenty two point two two रहेगा, डी टाइप में twenty three point eight two रहेगा, बी बी टाइप में twenty two point two two और इसमें twenty three point two two. तो twenty two, twenty three, twenty two, twenty three ऐसा याद रख सकते हैं। तो मैक्सिमम Tablet साइज मिलीमीटर में हम इसमें सोलह से उन्नीस, पच्चीस से पच्चीस, पच्चीस, सॉरी सोलह बाई उन्नीस, पच्चीस बाई पच्चीस, तेरह बाई चौदह, उन्नीस बाई उन्नीस ऐसे Tablet हम इसमें प्राप्त कर सकते हैं, राइट। तो ये थोड़ा सा लंबा हो गया क्योंकि मैटर ही ऐसा है, क्लास ही ऐसा है। तो ये हमने बात की है tablet equipments and tablet tooling की, जिसमें बहुत ही सिंपल तरीके से सिंपल डायग्राम लेके चीज़ों को समझाने की कोशिश की गई है ताकि आप एग्ज़ाम में इसको अच्छे से याद रख पाएँ और एक इफ़ेक्टिव आंसर लिख पाएँ, ठीक है। इसके बावजूद भी अगर आपको एक्स्ट्रा मटेरियल चाहिए या डीप नॉलेज चाहिए तो you can refer the standard book, right. तो ये नोट्स भी आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप चाहें तो इसी नोट से डायरेक्टली पढ़ सकते हैं क्योंकि मैक्सिमम चीज़ यहाँ पे कंपाइल करने की कोशिश की गई है। अगर आपको लगता है कि और कंटेंट ऐड करना चाहिए तो you can refer the books. Thank you.